ये क्या होता है देखो, मैं आपको सच्ची बोलता हूँ, मुझे क्या लग रहा है, आपके पास बिल है बट मेरे को ऐसा लग रहा है कि इन्होंने PPF ही नहीं यूज़ किया है टू मेक मोर प्रॉफिट। अगर आपको ये बहुत ज़्यादा इरिटेट नहीं करता तो आप इसको यूज़ करो जब तक होता है, because you have paid for it.
No sir, I don't want to use.
नहीं है तो Bother करता है, ठीक है।
No sir. I have sustained for 1 year. I can't sustain more, sir.
साजन, ये पूरी गाड़ी का PPF हटाना है और वापस बिठाना है। कैसे स्ट्रेच वगैरह कैसे किया हर पैनल, इधर देखिए, देख हर पैनल पे पूरा खराब कर, इधर देखना ये कैसा मतलब पूरा ऐसा जला हुआ फिनिश है PPF में सारा। दूसरा एक डर मुझे जो इस पे सबसे बड़ा अभी ये है, इन्होंने ब्लेड के निशान सब जगह ना छोड़ दिए हों, फिर PPF कराने का कोई सेंस नहीं बनता।
I really felt bad because I paid a good money.
I understand,
This was a car what I bought it from my money.
मैं ठीक करके देता हूँ sir. I want to make a video out of it क्योंकि मैं लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि जब क्लाइंट्स अपनी गाड़ी किसी को दे ना, क्या चीज़ें एक्सेप्टेबल रहें और क्या ना रहें। हमने आपको हमारे चैनल पे बहुत बार Paint protection films के बारे में बताया है, ये गाड़ी पर कैसे लगाई जाती है और इसके बेनिफिट्स क्या हैं। आज के वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे ये Paint protection films गाड़ी पर नहीं लगानी चाहिए और जब ये ठीक ढंग से नहीं लगाई जाती तो क्या प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। This video is sponsored by Boodmo. Boodmo are the online experts when it comes to spare parts. आप boodmo.com पर जाकर अपनी गाड़ी के जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स घर बैठे खरीद सकते हैं। Boodmo has one of the largest catalogues for spare parts, चाहे आपके पास एक छोटी गाड़ी हो या फिर एक लग्जरी गाड़ी हो। बूडमो अपने सप्लाई किए हुए स्पेयर पार्ट्स पर 10 डे की अश्योर्ड रिटर्न पॉलिसी भी ऑफर करता है। You can check out their website and also download their app. It's available on Android and iOS both. तो ये गाड़ी करीबन 1 से 1.25 साल पुरानी है और कस्टमर ने बहुत पैसा खर्च करके इस गाड़ी पर Paint protection film application करवाया हुआ था। सारे पैनल्स इंक्लूडिंग छत और पिलर्स PPF से कवर्ड हैं। अब ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मैं आप सबको दिखाना चाहता हूं कि कितने खराब तरीके से इस गाड़ी पर PPF apply किया है और कितना अनप्रोफेशनल मैनर में काम किया गया है। मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि ये सारे प्रॉब्लम्स आपको दिखाने की वजह से आपको भी कुछ नॉलेज मिलेगा और कल को आप जब सर्विस प्रोवाइडर चुन रहे होंगे तो आपको थोड़ी आसानी होगी।
ये जो आपको Paint protection film के ऊपर मार्क्स दिख रहे हैं, ये एक्चुअली अलग अलग कारणों से गाड़ी के ऊपर है। इसमें से कुछ जो है वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स है और कुछ जो है वो खराब एप्लीकेशन की वजह से है। ये जो सीधे सीधे वर्टिकल लाइंस आपको दिख रहे हैं ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। अगर ऐसे डिफेक्ट PPF में आते हैं तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं है। मैं ये नहीं बोलता कि हाई क्वालिटी फिल्म में ये डिफेक्ट नहीं आते, पर पहली बात यह है कि ये बहुत बेयर मिनिमम आते हैं। बहुत बार हमने ये भी देखा है कि धूप में गाड़ी खड़ी करने की वजह से ये मार्क्स चले भी जाते हैं। मैं समझ सकता हूँ कि एक आध मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होने की वजह से हर बार कंपनी प्रोडक्ट रिप्लेस नहीं कर सकती, पर इस गाड़ी पर जितने मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट PPF में थे वो बहुत ही ज़्यादा है। अगर कोई भी हाई क्वालिटी फिल्म हम अपनी workshop में यूज़ कर रहे हैं और उसमें इतने डिफेक्ट आते हैं तो हम कंपनी को कंप्लेन करके उसको रिप्लेस करवा देते हैं कस्टमर के लिए। ऐसे केसेस में ही रेप्यूटेड कंपनीज की वारंटी काम में आती है, क्योंकि अगर आप अपनी गाड़ी पर cheap low quality product use कर रहे हैं उसकी वर्बल वारंटी तो आपको मिलेगी, बट अगर आपको कभी इस तरीके का प्रॉब्लम आया तो कितने केस में वो एक्चुअली रिप्लेस होगा, ये है सवाल पूछने जैसा। अब जो डिफेक्ट्स हमें वेवी पैटर्न में दिख रहे हैं वो है एक्चुअली स्ट्रेच मार्क्स और वो एप्लीकेशन एरर है। PPF को खींचा जा सकता है बट एक लिमिट तक खींचा जा सकता है। जब भी हम PPF को बहुत ज़्यादा खींच देते हैं उस केस में PPF पे परमानेंट स्ट्रेच मार्क्स आ जाते हैं। ऐसे मार्क्स हमें हमारी बॉडी पर भी देखने को मिलते हैं, बहुत बार शोल्डर्स के आजू बाजू में भी स्ट्रेच मार्क्स होते हैं। एक बार PPF में इस तरीके के स्ट्रेच मार्क आ गए तो फिर उसके बाद उसका कुछ नहीं किया जा सकता और यहीं पर एक अच्छा एप्लीकेटर काम में आता है। अ गुड एप्लीकेटर नोज कि PPF को खींचना कितना है और कहाँ तक उसकी स्ट्रेचिंग एबिलिटी है। मैंने YouTube पे बहुत सारे वीडियोस देखे, एक बार ऐसा भी वीडियो देखा था कि मैंने अपनी गाड़ी पर PPF लगाया और कुछ साल बाद देखो PPF ने पूरा पेंट खराब कर दिया। एक्चुअली ये मैटर करता है कि किस तरीके का प्रोडक्ट यूज़ किया जा रहा है। हाई क्वालिटी TPU films में बेनिफिट हमें ये मिलता है कि UV resistance बहुत ज़्यादा होता है। फिल्म जो है वो पेंट के साथ मेल्ट होके फ्यूज़ नहीं हो जाती, हमेशा एक सेपरेट लेयर रखती है जिससे PPF हटाने के बाद भी पेंट को डैमेज नहीं होता और वही चीज़ हमने यहाँ भी प्रूव की है। इस गाड़ी पर जो PPF use हुआ है वो मैं 100% बोल सकता हूँ कि बेस्ट क्वालिटी का नहीं है, बट अगर इस क्वालिटी का PPF भी पेंट को डैमेज नहीं कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि एक अच्छी क्वालिटी का PPF कितना सीमलेस एप्लीकेशन रह सकता है और कितनी ईजिली निकल भी जाता है।
सबसे ज़्यादा सवाल जो मुझे Paint protection film से रिलेटेड आता है वो ये है कि मैं अपनी गाड़ी पर ये लगाऊं कब। तो टेक्निकली क्योंकि ये एक बहुत एक्सपेंसिव सर्विस है और प्रोडक्ट कॉस्ट भी काफ़ी हाई है, तो आपको अपनी गाड़ी पर ये तब लगाना चाहिए जब आपका पेंट अनडैमेज्ड हो। मान लीजिए आपको गाड़ी खरीदे हुए एक साल हो गया है, पर उस एक साल में आपने गाड़ी ज़्यादा यूज़ नहीं की है, गाड़ी पर ना स्क्रैचेस है ना स्टोन चिपिंग्स हैं, तो आप एक साल बाद भी अपनी गाड़ी पर PPF लगा सकते हैं। बट क्योंकि इंडियन कंडीशंस में गाड़ी चलाने पे गाड़ी पे कहीं ना कहीं स्क्रैचेस और कट्स और मार्क्स आ ही जाते हैं, उस केस में बेस्ट ऑप्शन यही रहता है कि जैसे ही आप गाड़ी खरीदे सबसे पहले उसे प्रोटेक्ट कर ले, क्योंकि सबसे ज़्यादा दुख ना वो पहले स्क्रैच को देख के होता है। PPF लगाने में हमें करीबन 2 दिन लगते हैं। हम क्लाइंट की गाड़ी अबाउट 4 दिन अपनी workshop में रखते हैं, एक दिन प्रेप करने के लिए, 2 दिन PPF लगाने के लिए और लास्ट चौथे दिन पे उसे चेकिंग करने के लिए। PPF उतारना भी उतना ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, हमें ऑलमोस्ट इसमें 2 दिन लग जाते हैं। काफ़ी सारे एक्सपेंसिव केमिकल्स भी साथ में लगते हैं और उंगलियां भी काफ़ी दर्द हो जाती है क्योंकि उसका बॉन्डिंग पेंट के साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है। एक और बड़ा सवाल जो मैंने टाइम के साथ क्लाइंट से भी और दूसरे डिटेलर्स से भी सुना है वो ये है कि PPF तो हमने गाड़ी पर से उतार दिया, पर इसके पीछे जब अगर ग्लू रेजिड्यू छूट रहा है तो उसको हम क्लीन कैसे करें। मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से जो सबसे बेस्ट प्रोडक्ट मैंने अभी तक मार्केट में देखा है वो है 3M का जीपैक। जीपैक का फुल फॉर्म है जनरल पर्पस एडहेसिव क्लीनर, और ये सिर्फ PPF का ग्लू निकालने के लिए नहीं बल्कि गाड़ी पर अगर कहीं हमने स्टिकर्स लगाए हैं, डबल टेप लगाया है, उसका भी कोई रेजिड्यू है, या फिर गाड़ी पर अगर टार मार्क्स भी हैं वो निकालने में भी बहुत सक्षम है। मेरे हिसाब से ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, एक बॉटल का कॉस्ट ऑलमोस्ट 1000 से 1100 रुपये पड़ जाता है। इस पूरी गाड़ी पर हमें PPF उतारने के बाद ग्लू निकालने के लिए ऑलमोस्ट 4 बॉटल्स लग गई। अब अगर PPF अच्छी क्वालिटी का रहेगा, साथ ही साथ जीपैक से हम ग्लू क्लीन कर लेंगे, तो उसके बाद पेंट करने की कोई नौबत नहीं आती।
ये एक मिसकंसेप्शन है कि PPF उतारने के बाद पेंट करने की ज़रूरत पड़ती है। कोई भी डिसेंट क्वालिटी का PPF या फिर बहुत अच्छा रेप्यूटेड ब्रांड का प्रोडक्ट ये प्रॉब्लम नहीं देगा। एक्सट्रीमली लो क्वालिटी PPF ही आपको ये प्रॉब्लम देने वाला है, जहां पर आप PPF को पेंट से सेपरेट नहीं कर पाएंगे और उस केस में हो सकता है आपका पेंट डैमेज हो जाए और आपको गाड़ी वापस पेंट करानी पड़े। इस गाड़ी पर एक चीज और जो हमने की है वो है फुल कार सैंडिंग। अब फुल कार सैंडिंग करने के मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं। पेंट में अगर ऑरेंज पील इफेक्ट बहुत ज्यादा है तो उसलिए भी सैंडिंग की जाती है ताकि शो कार जैसा फिनिश हम उसको दे सकें। अब ज्यादातर रेगुलर यूज में जो गाड़ियां आती हैं उनमें ये करने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ती, पर मैंने लास्ट कुछ महीनों में देखा है खासकर टाटा और जीप की गाड़ियों में जो कि पेंट फिनिश फैक्ट्री से आना चाहिए वो उतना अमेजिंग नहीं रहा है। इससे मेरा ये बिल्कुल कहने का मतलब नहीं है कि वहां पर लो क्वालिटी पेंट्स यूज हो रहे हैं। मैं आपको सिर्फ यही बताना चाहता हूँ कि workshop में जनरल मेंटेनेंस ना होना या फिर जो उनका पेंट रूम है जहाँ पर ये गाड़ियाँ पेंट हो रही हैं वहाँ पर उस लेवल की क्लीनलीनेस मेंटेन नहीं करने से ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। सैंड करने से जो पेंट में बड़े बड़े डस्ट पार्टिकल्स है वो सारे कट हो जाते हैं, साथ ही साथ ऑरेंज पील जब कम हो जाती है तो बहुत ही अच्छा एक रिफ्लेक्टिव सरफेस तैयार होता है। मैं मानता हूँ इसमें 4-5 माइक्रॉन पेंट थिकनेस कट हो जाती है, बट then again हम ऊपर 200 माइक्रॉन का Paint protection film लगा रहे हैं तो इससे बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता। एक ही बार में गाड़ी का फिनिश इतना अमेजिंग हो जाता है कि एंड रिजल्ट में इस वीडियो में आपको भी डिफरेंस दिख जाएगा। अगेन एक बार और बता दूं, हर गाड़ी को सैंड करने की ज़रूरत नहीं होती, ना ही हम रेकमेंड करते हैं हर गाड़ी पर, पर जिस पर ज़रूरत हमें लगती है हम अपने क्लाइंट्स को पहले ही बता देते हैं। ऑलमोस्ट 1.25 साल के यूज़ के बाद गाड़ी पर कई जगह पर छोटे छोटे स्क्रैचेस आ गए थे। अब हमने सोचा कि जब इतना खर्चा कर ही रहे हैं क्लाइंट अपनी गाड़ी पे और पूरा इसको ठीक ढंग से बना ही रहे हैं तो क्यों ना वो छोटे छोटे डैमेज को भी हम रिपेयर कर दें। हमने गाड़ी पर 3-4 जगह पे स्पॉट रिपेयर किया है। एक हमने फ्यूल लिड पेंट की, दूसरी हमने क्वार्टर पैनल पे एक स्पॉट रिपेयर किया, पीछे के बम्पर पे एक था और एक फेंडर की क्लैडिंग पे स्क्रैच था जिसको हमने अच्छे तरीके से रिपेयर कर दिया और बाद में बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था कि यहाँ पर रीपेंट किया गया है। Paint protection film manufacturing companies उन पैनल पर PPF लगाने की वारंटी नहीं देती जो कि रीपेंटेड है। इसका मैं मेन रीजन बता देता हूँ। ज्यादातर वर्कशॉप्स पे 100% प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं होने के कारण पेंट का जो बॉन्डिंग है बॉडी पर वो 100% नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से PPF लगाने के बाद कभी-कभी पेंट भी PPF में निकल आता है। I am very proud to say this, हमने ये एक्सपेरिमेंट भी अपनी workshop में किया है। बहुत बार पैनल को रिपेंट करके उसके ऊपर PPF भी लगाया है और बाद में PPF उतारा भी है। 90% of the times paint PPF में नहीं निकला, which just goes to prove कि हम लोग जो काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छे लेवल पे कर रहे हैं। इस गाड़ी पर क्योंकि हमने पूरी गाड़ी सैंड किया और कई पैनल्स पेंट भी किए, तो हमने गाड़ी को अच्छे तरीके से पॉलिश भी कर लिया। But to be very frank, PPF लगाने से पहले हर गाड़ी को पॉलिश करने की ज़रूरत नहीं होती है। एक्चुअली कभी कभी इसका नेगेटिव साइड इफेक्ट भी हो सकता है। PPF लगाने से पहले पॉलिश उसी गाड़ी को करना चाहिए जिस पर काफ़ी ज़्यादा डीप स्क्रैचेस या मार्क्स हैं। अगर गाड़ी पर ज़्यादा स्वोल मार्क्स नहीं है तो हमें पॉलिशिंग अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि कंपाउंडिंग एंड पॉलिश करने की वजह से बहुत सारा पाउडर और रेजिड्यू गाड़ी पर रह जाता है, जो अगर अच्छे तरीके से क्लीन नहीं किया जाए तो PPF के अंदर व्हाइट स्पॉट्स छोड़ सकता है। इसका कोई एज सच डाउनसाइड नहीं है, बस दिखने में खराब लगता है। अगर गाड़ी क्लीन है, गाड़ी पर ज्यादा स्वोल मार्क्स नहीं है, तो पॉलिश नहीं भी किया तो भी चल जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लाइट स्क्रैचेस PPF अपने आप ही हाइड कर देता है। What I mean to say is, for example, अगर मैंने गाड़ी के ऊपर 2000 के सैंडिंग पेपर से स्क्रैचेस मारे और उसके बाद उस पर PPF बिठा दिया, तो मेजॉरिटी ऑफ the case में PPF वो सैंडिंग मार्क्स भी कवर अप कर देता है। PPF लगाने से पहले जो फाइनल और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप हमारे पास बचता है वो गाड़ी को अच्छे तरीके से वॉश कर लेना। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया, कंपाउंडिंग और पॉलिशिंग करने के बाद बहुत सारा पाउडर गाड़ी के ऊपर रहता है। बहुत बार वेदर स्ट्रिप्स के अंदर भी मिट्टी और गंदगी रह जाती है। अगर गाड़ी यहाँ पर ठीक ढंग से वॉश नहीं होगी तो बाद में PPF लगाते हुए सारी मिट्टी PPF के अंदर भी आ सकती है और छोटी छोटी गंदगी दिखती है। और एक बार PPF लग गया तो ये प्रॉब्लम्स हम सॉल्व भी नहीं कर सकते। ये बहुत अच्छा दर्शाता है इस सेइंग को that prevention is better than cure. जो भी प्रॉब्लम्स हमें गाड़ी पर आ रही हैं वो हमें पहले ही सॉल्व कर लेनी है ताकि बाद में ये प्रॉब्लम्स ना आए।
बहुत सारे क्लाइंट्स मुझसे हमेशा ये सवाल करते हैं कि गाड़ी पर अगर मैं Paint protection film लगा रहा हूँ तो एक्सेसरीज़ मैं पहले शोरूम में लगवा लूँ या नहीं लगवाऊँ, और क्या हमें डोर हैंडल्स और वेदर स्ट्रिप्स खोलने की जेन्युइनली ज़रूरत है, उसके बिना क्या काम नहीं किया जा सकता। तो एक्सेसरीज़ भी आप पहले गाड़ी पर लगा सकते हो और डोर हैंडल और वेदर स्ट्रिप्स, मिरर्स वगैरह खोलने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। पर मेरा पॉइंट फिर अगेन यही आ जाता है कि जब इतना खर्चा हम गाड़ी पर कर ही रहे हैं तो क्यों ना एकदम सीमलेस फिनिश दें, कहीं पर भी गाड़ी पर जॉइंट ना दिखे और एकदम प्रोफेशनल एप्लीकेशन हो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हम खोल लेते हैं और PPF लगाने के बाद जैसे थी उन्हें उसी तरीके से अच्छे से फिट कर देते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि गाड़ी पर PPF लगाने के लिए हमने एक स्पेसिफिक अलग से बे बनाया हुआ है। मुझे बहुत बार कमेंट्स आते हैं कि क्या PPF खुले एरिया में अप्लाई किया जा सकता है, मतलब अगर आप सोसाइटी के नीचे आपकी पार्किंग है वहाँ पर भी क्या आप ये PPF लगवा सकते हैं अपनी गाड़ी पे। एक्चुअली आप ये गाड़ी पर लगा सकते हैं, बट प्रॉब्लम ऐसा आता है कि क्योंकि एक साइड फिल्म के ग्लू रहता है तो जब हवा में फिल्म हम पकड़ते हैं जितना एयर में डस्ट होता है वो आके उसमें चिपकने का बहुत ज़्यादा चांस है। अब हम इसे मिनिमाइज़ कैसे कर सकते हैं? अगर हम डस्ट फ्री कंडीशंस रखेंगे और ऐसे रूम में PPF अप्लाई करेंगे जहाँ पर धूल मिट्टी ज़्यादा उड़ नहीं रही है या एयर सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये बहुत फ़ायदेमंद हो जाता है। अगर हम खुले एरिया में इसे लगाएंगे तो हवा चलने की वजह से बहुत बार डस्ट जो है वो फिल्म में आके बैठ जाता है, जो एक्चुअली उसकी लाइफ में बिल्कुल फ़र्क नहीं देगा, बट हाँ छोटी छोटी चीज़ें फिनिश को ख़राब कर देती हैं जो पैसा खर्च करने के बाद होनी नहीं चाहिए।
जो सबसे ज़्यादा PPF से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास आता है वो ये है कि ये प्रोडक्ट इतना महंगा क्यों है। तो इसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि देखिए, प्रोडक्ट बनाना में भी उतना एक्सपेंसिव ना हो, पर उसकी कंसिस्टेंसी मेंटेन करना अपने आप में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। बिटवीन हाई क्वालिटी मैन्युफैक्चरर्स और लो क्वालिटी मैन्युफैक्चरर्स सबसे बड़ा फ़र्क ये जो आता है वो यही है कि अगर एक कंपनी 1 लाख स्क्वायर फीट या 2 लाख स्क्वायर फीट मटेरियल प्रोड्यूस कर रही है, तो जो कंपनी अपने स्टैंडर्ड्स हाई रख रही है वो रिजेक्टेड प्रोडक्ट को कस्टमर तक या मार्केट तक पहुंचने नहीं देती है। इस केस में उनका काफी मटेरियल वेस्टेज भी होता है क्योंकि उन्हें एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना है। और जो manufacturing companies low quality product में डील कर रही हैं वो सिर्फ प्रोडक्ट बनाती जाती हैं और उसको मार्केट में बेचती जाती हैं। प्रोडक्ट की क्वालिटी और कंसिस्टेंसी मेंटेन करना ही सबसे बड़ा चैलेंज होता है किसी भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में, जिस वजह से हाई क्वालिटी PPF की कॉस्ट रिलेटिवली ज्यादा होती है। और ये मैं अपने बिजनेस में भी 100% रिलेट कर सकता हूँ। 70 to 80% service quality किसी को भी देना कोई बड़ा चैलेंज नहीं है, बट लास्ट के 10 और 20% अपने आप को पुश करने में उस 80% से ज्यादा मेहनत लग जाती है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि पेंट प्रोटेक्शन फिल्म का कॉस्ट बहुत ज्यादा है और ये आपके बजट के बाहर है, तो आपके पास Nano Ceramic Coatings का भी ऑप्शन रहता है जो रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव है compare to PPF. As a consumer you can choose कि आपको कौन सा प्रोडक्ट अपनी गाड़ी में यूज करना चाहिए। इसलिए at Brotomotiv we always recommend you the best of products. मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसमें आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर इसके अलावा भी आपको कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं and we'll try and answer them as soon as possible. मेरी सभी से यही सलाह है जो अपनी गाड़ी पे ये सब services कराना चाहते हैं। देखो, आपको ये वीडियो दिखाने का रीज़न ये नहीं है कि मैं मेरे काम की सिर्फ तारीफ़ करूँ और बाकी पूरी दुनिया को बदनाम करूँ, बट मेरा कहने का ये मतलब है कि हर सर्विस प्रोवाइडर एक जैसा नहीं होता। आप कहीं से भी अपनी गाड़ी पे PPF करवा रहे हो, दो चीज़ों का ध्यान रखो, एक अच्छा प्रोडक्ट चुनो, दूसरा अच्छा एप्लीकेटर चुनो। जिस शॉप पे आप विजिट कर रहे हो वहाँ पर देखो वहाँ पर कैसा काम चल रहा है, इसमें जो प्रॉब्लम्स आए मैंने आपके साथ शेयर किए ही हैं, so that you will also have a better idea कि किन चीज़ों को पकड़ना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। एंड मार्केट में अच्छे सर्विस प्रोवाइडर्स को प्रमोट करो ताकि उनका काम आगे बढ़े, वो फ्लरिश कर सके और आपको अच्छी सर्विस दे सके। एज एन एंटरप्रेन्योर मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि इवन अगर हमारा कोई कंपेटिटर है पर वो काम अच्छा कर रहा है तो हम उसको सपोर्ट करें और वाइसा वर्सा। इंसान को कब किसी की ज़रूरत पड़े हमें पता नहीं रहता। बट मुझे चिढ़ ज़रूर मचती है उन लोगों से जो अपने काम को फॉर ग्रांटेड लेते हैं, क्वालिटी मेंटेन नहीं करते और चूना लगाते हैं।
तो ये जीप मैंने ली थी 2022 में। तो उसके बाद से जब ये शोरूम से बाहर निकली थी तो मेरा एक प्लान था कि इसको PPF कराना है। Then I went to a brand, एक ब्रांड था हमारे होम टाउन पे, तो मैं उधर गया। Then I asked him कि कितना कोट लगेगा, क्या है, तो उसने बोला 2 दिन लगेंगे। मैंने बोला हाँ ठीक है, क्योंकि बहुत वेल नोन ब्रांड था। उसके बाद मैं ऑफिस में ही बैठ के ही अप्लाई कैसा होता है सब बैठ के मैं देखा था विजुअल। तो व्हेन ये पूरा हो गया, PPF सब कुछ हो गया। Then after that जब PPF apply करने से पहले यहाँ बोनट पे थोड़े पार्ट्स पे पेंट का डस्ट था एंड वो उन लोगों ने हाईलाइट नहीं किया था। Then I thought of coming to Brotomotiv after seeing of multiple videos. वो मैं पहले से ही देख रहा था कि मुझे एक बन गया था एम कि यहाँ पे आके मैं PPF coating कराऊं। So I came here, then ये पूरा काम हो गया। It took something near to 10 days, 11 days. Now it is back as new, same as showroom जो मैंने लिया था। वेरी हैप्पी, सब कुछ ठीक ठाक हुआ है। The gloss is back. Now I am happy कि I am taking my new car outside from the Brotomotiv.
बहुत अच्छी फिनिश आई है ना सैंडिंग करके।
काम तो इधर ही हुआ है, तो
I'm glad we were able to help you out.
no one can beat you.
We try to be as open as possible with our clients.
That's it. That's it. That is the main key scenario.
That's really because service industry में sir it's all about reputation.
Very,
Reputation built he transparency से होता है।
very. I'm very happy, sir. I took a blessing of your father.
अरे sir.
Thank you a lot, sir.
Yes sir. Yes.
Chalo, अब मैं आपका time waste कर रहा हूँ.
Travel safe sir. Travel safe.
You have many work to do. Stay happy, sir.
Thank you.
I'll come and meet you again. Thank you, sir.
Yes sir.